तो दोस्तों आज है 13 सितंबर 2023, बात करेंगे इस Video पे रेलवेज का मोनोपोली कंपनी IRCTC की शेयर के बारे में, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। मार्केट में आज काफ़ी बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला। IRCTC की शेयर की बात करें तो इसमें कोई बहुत बड़ा मूवमेंट हमें आज देखने को नहीं मिला। Share at the end closing दिया छः सौ सतासी रुपये पे, लगभग 0.17% गिरावट के साथ। मतलब क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा गिरावट हमें देखने को नहीं मिला। तो बात करेंगे इस Video पे एक नहीं बल्कि दो इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट के बारे में, साथ ही साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है IRCTC की शेयर को लेके, क्योंकि लगातार हमने देखा IRCTC के छोड़ के दूसरे जो रेलवे स्टॉक्स है, खास करके IRFC की बात करें, RVNL की बात करें, इरकॉन की बात करें या राइट्स लिमिटेड की बात करें या हम बात करें रेलटेल की, काफ़ी अच्छा मूवमेंट दे चुका है। सिवाय IRCTC, IRCTC में भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, बट स्टिल वो जो शेयर्स है IRFC या RVNL की तरह उतना ज़्यादा मूवमेंट हमें देखने को नहीं मिला, ठीक है। और उसके ऊपर कल यानी ट्यूसडे के दिन हमने देखा शेयर ऑलरेडी साढ़े चार परसेंट के आसपास यहाँ पे क्रैश भी हुआ था और आज भी थोड़ा बहुत नीचे आके क्लोजिंग दिया। अब चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातें ना करके मैं आपको सीधा सीधा एक एक करके अपडेट्स के ऊपर लेके चलता हूँ। तो सबसे पहले न्यूज़ का अपडेट आप देख सकते हो, या सुबह का लेटेस्ट अपडेट है एकदम 10 बजे के आसपास, तो उसका इंपैक्ट देखिए हो सकता है कि इमीडिएटली देखने को ना मिले, बट I think आगे चल के आपको बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। IRCTC sign MOU with NBCC service, जो कि एक लिस्टेड कंपनी है, शेयर स्लाइड मार्जिनली। तो शेयर हमने देखा उस टाइम पे जब ये न्यूज़ पब्लिश हुआ था थोड़ा बहुत नीचे चल रहा था। तो किससे रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ या एमओयू एग्रीमेंट साइन हुआ, चलिए थोड़ा सा आगे पढ़ लेते हैं। Indian Railway Catering and Tourism Corporation यानी IRCTC share were down marginally in early trade on 13 September after the company announce MOU with NBCC subsidiary. तो NBCC हमने देखा ये एक लिस्टेड कंपनी है, इसका जो सब्सिडरी कंपनी है उसके साथ दोस्तों यहाँ पे एक एमओयू यानी एक एग्रीमेंट साइन हुआ। The company sign an MOU with NBCC service, जो कि NBCC का एक सब्सिडरी कंपनी है, a wholly owned subsidiary of NBCC for the planning, designing and execution of interior work for the upcoming office space at World Trade Centre. यहाँ पे जो दिल्ली के अंदर बन, बनने जा रहा है, ठीक है, न्यू दिल्ली के अंदर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, उसमें दोस्तों यहाँ पे प्लानिंग होगा, डिजाइनिंग और साथ साथ उसको एग्जीक्यूट करना। ये कौन करेगा? IRCTC करेगा। जिस पर्पस कंपनी को यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली, यहाँ पे देखिए कोई एकदम फिक्स नहीं, टेंटेटिव कॉस्ट यहाँ पे मेंशन किया 31.40 करोड़ के आसपास, जो कि कंपनी को एक प्रोजेक्ट मिला, जिस वजह से बेसिकली आज हमने देखा ये न्यूज़ आने के बाद हो सकता है कि मार्केट इस, मार्केट इस चीज़ को उतना ज़्यादा पॉजिटिवली नहीं लिया और शेयर में थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिला। But at the same time हमने देखा आज NBCC की जो शेयर है, जो इसकी पेरेंट कंपनी, ठीक है, उसके शेयर में काफ़ी बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला। शेयर एट the end लगभग साढ़े तीन परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। और ये तो देखिए पहला न्यूज़ हो गया, ऑब्वियसली न्यूज़ अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। दूसरा जो न्यूज़ है इसका इंपैक्ट हो सकता है आपको आगे आने वाले टाइम पे जरूर देखने को मिल सकती है। इवन शेयर में एक फ्रेश ब्रेकआउट भी देखने का चांस है। ऑलरेडी हमने देखा था दो दिन पहले भी शेयर 700 के ऊपर बहुत अच्छे से स्टेबल था। अनफॉर्चुनेटली ट्यूसडे के दिन जैसे mid cap small cap segment पे गिरावट हुआ, उसके साथ साथ हमें IRCTC की शेयर में भी गिरावट हमें देखने को मिला। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको लेके चलूँगा शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। अब देखिए एकदम लेटेस्ट जो शेयर होल्डिंग पैटर्न कंपनी द्वारा अपडेट किया, उसके अकॉर्डिंग हमने देखा कि कंपनी का जो प्रोमोटर का स्टेक यानी यहाँ पे जो मतलब सरकार की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो स्टेक है वो तो लास्ट तीन क्वार्टर से एकदम ठीक ठाक है, मतलब एकदम सिमिलर है ओ एफ एस आने के बाद से। बट यहाँ पे देखने वाली बात है कि मार्च क्वार्टर और जून क्वार्टर में एफ जो F I S foreign institutional investors का जो स्टेक है रैपिडली इंक्रीज़ हुआ और यहाँ पे डी I S ने थोड़ा सा माल बेचा, फिर भी डी I S का जो स्टेक है कोई बहुत बड़ा डिक्रीज देखने को नहीं मिला, ऑलमोस्ट सिमिलर है। बट स्टिल अगर आप देखोगे डी I S के पास पहले जितना स्टेक था, ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए डी I S के पास कितना स्टेक था आज से लगभग दो तीन क्वार्टर पहले 5.57% का स्टेक, ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए ऑलमोस्ट साढ़े पाँच परसेंट का स्टेक था, आज कितना है 9.92% का स्टेक, ऑब्जर्व कीजिए। अब देखिए एफ I S के पास कितना स्टेक था मार्च क्वार्टर में, साढ़े छः परसेंट का स्टेक, वो आज की डेट में बढ़ते बढ़ते सात परसेंट पे पहुंच चुका है। और मज़े की बात मालूम है कि पब्लिक यानी रिटेल इन्वेस्टर्स कहाँ पे गलती करता है, रिटेल इन्वेस्टर्स ने जहाँ पे अपना स्टेक को रिड्यूस किया वही स्टेक को परचेस किया लास्ट दो क्वार्टर से एफ I S ने। उसका प्राइम एग्जाम्पल देखिए आपके सामने है, आज से लगभग दो क्वार्टर पहले कंपनी के पास स्टेक था, मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स के पास स्टेक था 22.03% का, आज देखिए कितना हो चुका है 20.68% का। यानी जहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स स्टेक सो स्टेक को सेल किया, शेयर सेल किया, वही जो शेयर्स है कौन परचेस किया, एफ I S D S ने। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो क्यों रिटेल इन्वेस्टर्स बेचारा फंस जाते हैं, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास एक चीज़ की बहुत कमी है, नहीं पैसे की कमी नहीं है, पैसे बहुत है, इवन मैं तो समझता हूँ कि डी I S F से भी बहुत ज़्यादा है, कमी है पेशेंस की, धैर्य की। तो बस आपके अंदर क्या होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए। अगर कंपनी आपको ठीक ठाक लगे, बिजनेस मॉडल ठीक ठाक लगे, फंडामेंटल ठीक ठाक लगे, बस थोड़ा इन्वेस्ट करने के बाद थोड़ा वेट करना चाहिए आपको, कंपनी को टाइम देना चाहिए, कंपनी अपना काम कर देगा, ठीक है। बाकी ये तो ऑब्वियसली डेट फ्री कंपनी है। और सबसे एडवांटेज वाला पार्ट क्या है मालूम है IRCTC के केस में? हो सकता है कि आपके दिमाग में आया होगा कि चलो ठीक है रेलवेज तो इन्वेस्ट हो रहा है, बड़े बड़े प्रोजेक्ट कॉन्ट्रैक्ट वगैरह चलो रेलवेज के अंदर डिक्लेयर हो रहा है, बट IRCTC के जो शेयर है उसमें मूवमेंट क्यों नहीं आ रहा है? अब देखिए मज़े की बात यह कि R V N L Ircon की बात करें या हम बात करें राइट्स की या बात करें रेलवे रेल टेल की, ये सारे जो कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है ना वो तो शुरुआत में इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। एक बार ये सारी चीज़ हो जाने दीजिए। जैसे ही सपोज एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आज की डेट पे हमने देखा चारों तरफ वंदे भारत ट्रेन चल रहा है लगातार, हमने देखा एक के बाद एक सरकार ने लॉन्च कर रहा है अलग अलग स्टेट्स के अंदर जो यहाँ पे कनेक्शन कर रहा है। तो ये जो वंदे भारत ट्रेन में सर्विसिंग कौन करे, मतलब जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे केटरिंग की बात करें या हम बात करें इंटरनेट टिकटिंग की, कौन प्रोवाइड कर रहा है, या पैकेज ड्रिंकिंग वाटर की, वो दोस्तों IRCTC कर रहा है। और जैसे जैसे इंडियन रेलवेज़ का नेटवर्क इंक्रीज होगा, मेरा वर्ड को ध्यान से सुनना, क्योंकि इंडियन रेलवेज़ का नेटवर्क दोस्तों कितने लंबा है, कितने चौड़ा है, मतलब ये मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप अच्छे से मालूम है। तो ये जैसे जैसे नेटवर्क बढ़ेगा ऑब्वियसली फ़ायदा किसको मिलेगा, जो उसके अंदर अपना सर्विस प्रोवाइड करते हैं। ऑब्वियसली IRCTC को लॉन्ग टर्म में मिलेगा।
दूसरे इंपॉर्टेंट पार्ट, बहुत जल्द दोस्तों इंडिया में बुलेट ट्रेन भी लॉन्च होगा। ऑब्वियसली बुलेट ट्रेन में भी हमने देखा, पहले एक्चुअली लोगों को लग रहा था कि जब वंदे भारत ट्रेन लॉन्च होगा तो यहाँ पे हो सकता है कि इसका जो टेंडर है या बोल सकते हो जिसका जो कॉन्ट्रैक्ट है दूसरे किसी कंपनी को देगा। अब देखिए सरकार मूर्ख थोड़ी ना है, यहाँ पे अगर दूसरे कंपनी अगर दे दिया तो वहाँ पे पैसा भी तो यहाँ पे ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो जिस वजह से यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली बुलेट ट्रेन का भी ये सारे जो कॉन्ट्रैक्ट है केटरिंग का या टिकटिंग का, ये सारे IRCTC के पास ही जाएगा मोस्ट प्रॉब्ली, ठीक है। तो जिस वजह से देखिए कंपनी का जो बिजनेस है वो नीचे जाएगा नहीं, वो धीरे धीरे ऊपर ही जाएगा। बस आपके अंदर उतना पेशेंस होना चाहिए कि थोड़ा पेशेंसफुली होल्ड करें। ये एक ही चीज़ मैं बार बार बोल रहा हूँ, बस share market को मार्केट की तरह देखिए, बिजनेस की तरह देखिए, उसको गैम्बलिंग मत कीजिए कि चलो हम आज इन्वेस्ट करें दस दिन बाद पैसा दुगना हो जाएगा, ये सोच ही गलत है। कभी कभार हो जाता है, जैसे कि I R F C में सपोज आपने एक महीने पहले इन्वेस्ट किया, आज की डेट में देखिए आपको सेवेंटी परसेंट का ऑलमोस्ट रिटर्न मिल चुका है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ बहुत ही रेयर रेयरेस्ट केस में होता है, बट आई थिंक आपको थोड़ा बहुत पेशेंसफुली वेट करना चाहिए अच्छे शेयर में इन्वेस्ट करने के बाद। साथ ही साथ देखिए डिलीवरी के अंदर भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिला आज की डेट पे thirty three point four zero percent के आसपास। अब चलिए दोस्तों मैं आपको ज़्यादा बातें ना करके सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को थोड़ा लेके चलता हूँ, वहाँ पे जाकर हम थोड़ा और डेली IRCTC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे। बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। सो IRCTC की बात करें तो देखिए शेयर में तो अभी लास्ट दो दिन से गिरावट हुआ, नो डाउट, ये तो कोई शक नहीं है, शेयर में गिरावट हुआ। बट सबसे अच्छी बात है कि देखिए शेयर जो आज करेक्शन हुआ ना, ये जो ब्लू कलर की लाइन है, जो हमेशा मैं बोलता हूँ कि इंडिकेटर्स का जो यूजेस है वो सीख लीजिए, क्योंकि इंडिकेटर्स बहुत काम आते हैं, कहाँ पे गिरेगा कहाँ तक गिरेगा, आपको सारी चीज़ आपको पहले से ही थोड़ा बहुत सिग्नल दे देगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट आपको प्रेडिक्शन सब कुछ आप हंड्रेड परसेंट भविष्यवाणी सटीक होगा, ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत सिग्नल आपको मिल जाएगा। जैसे कि देखिए सपोज मैं आपको बोल भी दिया था यहाँ पे, क्योंकि गोल्डन क्रॉस ओवर हुआ, शेयर में मोमेंटम बनेगा, तेज़ी आएगा, और देखिए नेक्स्ट एक महीने पे शेयर कहाँ से कहाँ निकल गया। ठीक वैसे ही दोस्तों शेयर क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट है, अभी यहाँ पे सपोर्ट मिलने के बाद जब बाउंस बैक करेगा, इसका जो प्रीवियस रिसेंट टाइम में जो हाई टच किया साढ़े सात सौ, ये लेवल भी बहुत ही आराम से ब्रेक करके शेयर निकल जाएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ होने का चांस है। मतलब अभी जो क्वार्टर आएगा क्वार्टर टू में काफ़ी ग्रोथ होने का चांस है। अब देखिए हाँ साढ़े सात सौ के आसपास इसके पहले भी हमने देखा था, लगभग एक डेढ़ साल का चार्ट पैटर्न अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे बहुत बार मल्टी मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला था। तो हो सकता है कि एक दो बार और रेजिस्टेंस मिलने के बाद इसमें ब्रेकआउट देखने को मिले, और शेयर का जो ऑल टाइम हाई आज से लगभग दो साल पहले टच किया था अक्टूबर 2021 में, मुझे अच्छे से याद है 1250, वो लेवल तक भी इवन शेयर पहुंचने का चांस है। बस एक ही बात बोलूँगा, आप अगर इसमें इन्वेस्ट करते हो, सरकारी कंपनी है नो डाउट, बट मोनोपोली भी है, ये चीज़ भी आपके दिमाग में होना चाहिए, साथ ही साथ काफ़ी ग्रोथ कंपनी है, ठीक है। बस एक ही चीज़ चाहिए, मैं आपको बोलूँगा बस एक चीज़ दे दीजिए आप, पेशेंस, पेशेंस दे दीजिए, बाकी देखना शेयर आपको दे देगा। बस आपको एक चीज़ देना है पेशेंस, उसके बदले शेयर आपको बाकी का रिटर्न दे देगा, ठीक है। बस पेशेंस लगेगा और कुछ नहीं। बाकी देखिए यहाँ पे जो बोलिंजर बैंड है वो भी काफ़ी एक्सपैंड कर चुका है, ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।